हलो दोस्तो कैसे हैं आप सब दोस्तो आज हम आपको बताने वाले हैं टाटा नेनो की स्टार्टिंग प्रॉब्लम के बारे में और यह देख लीजिए टाटा नेनो है और इसकी जो स्टार्टिंग के प्रॉब्लम आ रही है तो हम दोस्तो इस वीडियो में जो है आपको दिख से पहले आपको कार जो इसकी स्टार्ट करके दिखाता हूं और एक जो इसमें ऑवर इटिंग का जो चाबी का जो रैट कलर का वो इंडिकेशन लगातार जो इसमें बना रहे रहा था और कंटीन्यू इंजन से आवाज आ रही थी ते टींटी मेटर जो इसका लगातार आवाज करता है दोस्तों देख लीजें और फाइनली दोस्तों गाड़ी की जो इस्टार्टिंग अभी तो ठीक हुई है लेकिन कभी कभी बहुत जादा लेट इस्टार्टिंग जो इसकी हो रही थी और मैंना इसका टीसिटी सेंसर और कोई दिखाई नीधी आगे से थोड़ा सा इंजन के पास से इसकी वाइरिंग कटी थी तो वह भी मैं इस वीडियो मापको दिखाने वाला हूं कि यह सब कैसे हमने ठीक किया है तो यह देख लिए दोस्तों कितना ज्यादा जो इसका इंडिकेशन अमर्ला आवाज कर रहा है तो मैं सबसे पहले जो इसमें इसकेनर लगाऊंगा और इसकेनर लगा करके डिटी सी फोल्ड चेक करना है और यह देख लीजिए मैंने इसकेनर जो है मैं इसमें कनेक्ट कर रहा हूँ और यहां से जो है टाटा मैंने उठा लेना है ताटा की सारी काड़य यहां से जो है मैंने उठा लेनी ह्याय तो हमने दिखागी नेन milligram q toc नेयन नेन का works to the app पर काम करना है और यह नेन ही यह टाटा है er और यह एसीय में जाकर के मैं सबसे पहले तोस्तों इसका और मॉडल में जाकर करके चेक करता हूं क्योंकि गाड़ी हमारी ओल्ड मॉडल फाले बाद यह नेनो मेने उठा लेनी है और यह देख लिए क्या बता रहा है कंट इस्यू इसका कनेक्ट्र न हैं अगर तो आप में एक बार जो है इंगि अगर सकारै ए्ओर फिर भी कनेक्ट्र नहीं हो रहा है तो मैं काम करता हूँ बहले भेग ताउम और बेग जाने के बार इसका नियू मोडल़ दोस्तों नियो वर्जन में जो है मैंने उठा लिया इसको और नेनो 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 सिस्टम सेलेक्शन इंजन उथा इंजन में जाने के बाद जो है देखते हैं अब इस्यू क्या बहुता है इसका और यहां पर भी बहुता है कनेक्टेड एससेंड नीकर बाल एसके नहीं कर पा रहा है हमारा सिस्टम यह हम अनुड़ी हम जो को च nation इ mean और थे दो की दोस्तों पूरी वाइर इंग और आपका इस्टी सेंसर और फ्यूज वगएरा है टुजेट सारे चेक कर रहे हैं गाड़ी में लेकिन सेम वही प्रॉब्लम आ रही थी यह देख लिए किस तरह से जो है स्टार्ट होने के बाद यह लगातार वीलिंग कर रही है और इसका जो है सराउट फैन भी नी चल पा रहा है गाड़ी बहुत ज्यादा ओवरेट हो जा रही है और एक्सलेटर बगेरा भी जो है बहुत ज्यादा प्रॉब्लम कर रहा है रेस बिल्कुल नहीं पकड़ लिए गाड़ी तो यह देख लीजिए मैंने अल्रडी जो है इसकी वाइरिंग यहां से चेक करी थी तो यह वाइरिंग जो थी बोड़ी जो है ग्राउंड हो रहा था यह इस चाहिए इस अब कटी थी यहां से देख लिए मैंने नहीं टैपिंग कर रेकी एसमें तो मैंने जो है दोस्तों एक और ए-शिम जो इसका ले रखा है एक किसी दूसरी गाड़ी का मैंने ए-शियम खुला है और ए-शिम खुलने के बाद जो है मैं इसमें लगा करकर वो भी चेक करूंगा यहां से जो मैंने सब टेपिंग कर रखी है पहले मैं ECM इसका कपलर बाहर निकाल करके और जो मैंने दूसरा ECM लिया है तो इस टार्टिंग की बहुत जादा जो है गाड़ी में प्रफलम आ रही थी और लगातार ओवरिटिंग का जो है साइन दिखा रही थी तो यह देख लीजिए मैंने यह टार्टा नेनो का एक सेकंड एंड जो है मतलब ECM लिया है और ECM लेने के बाद अब मैं इसको कनेक्ट करता हूँ लगाता हूँ कपलर को अच्छे से बिठाता हूँ और बिठाने के बाद देखता हूँ कि फिर आगे क्या गाम करती है गाड़ी हमारी स्टार्ट होती है नहीं होती है लाइड जाती है नहीं जाती है तो य प्रोप्पलम यह गई या नहीं गई अ ingen. उप मरश आ, हमारी आए जтор शुकी है और उसमें क्या प्रोबलमा और हनी थे अयक्सेलेटर बिलकल भी गाड़ी हमारी नहीं ले थी तो एक्सेलेटर लेना भी जो इसने शुरू कर दिया है मैं एक बार एक्सेलेटर लेकर करके भी दिखाऊना आपको और अब मैं गरम करके फेन बगेरा भी इसका चला करके देखता हूँ और दोस्तों आपने देखा होगा कार जो हमारी कंप्लीट हो चुकी है गाड़ी में क्या प्रॉब्लम हा रही थी यह भी मैंने आपको दिखा दिया इसके जो है इसके सारा फ्यूज पूरी वाइरिंग और यहां तक की ECT सेंसर जो होता है वह भी इसका चेंज करते हैं लेकिन अपने अपना इसका पर काम करूंगा तो फाइनली दोस्तों हमारी काली की दिक्क्त है रही थी इसका चेंज कर जाए तूसरी गाड़ी का इसमें लगाया है और यह देख लीजिए मैं एक बार जो है कार को स्टार्ट करके और आपको दिखा देता हूं किस तरह से जो इसका इंडिकेशन जो पहले आ रहा था यह देख लिए दोस्तों यह तो यह दो वाली जो है इंजन चेकल आइडिया जनली है इसके मैं उपर अभी काम करूंगा लेकिन यहां पर जो एक इंटिकेशन आ रहा था ओवरेटिंग वाला लगातार जो बीलिंग कर रहा था उसकी बेसे क्या हो रहा था दोस्तों हमारा गा यह दोस्तों आपने देखा होगा मैंने इसका इसी जो है पूरा लगा दिया है अब में वह पुराना वाला एसीम खोल कर भी लगा देता हूं और यहां से कटी ती इसको अच्छे से मैंने टेप कर दिया है तो गाड़ी जो है दोस्तों मेरी पूरी कंपलीटली हो चुकी है अब मैं इसीम जो है इसका ओल्ड वाला खोल के और याला लगा दूँगा उसके बाद जो इसका इंजन चेक लाइट आ रही है उसके काम करूंगा और एक बार एक्सेलेटर देता हूं इसका चेक करता हूं अच्छे से पकड़ लिए और कार जो हमारी रेस भी अच्छे से जसका बार खोल देता हूं information याद रेस लाँ जीजन से को बाद देता हूं जाँ लेसके बाद्सका चेक टारेश एक्से से बासे वाला दो हमारी आट एक्सेन से घसके झाख सका अप्सके सुर्दा आट जास से वाला ग्सका शो आदो आदेता हूं इसके।